Hi guys welcome to my YouTube channel. आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ E-commerce में बिज़नेस करने के लिए मार्केट प्लेस जैसे अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट बेहतर है या फिर खुद का वेबसाइट। इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूँगा कुछ पॉइंट्स जो कि आप को ध्यान में रखने हैं। अगर आप ये डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि आपको अपने बिज़नेस की शुरुआत जो है वो मार्केट प्लेस से करनी चाहिए या फिर खुद की वेबसाइट शुरू करनी चाहिए। पहला पॉइंट इसमें है ट्रैफिक का। तो देखिए मार्केट प्लेस में जो सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि वहाँ पर ट्रैफिक ऑलरेडी आ रहा होता है क्योंकि एग्जिस्टिंग सेट ऑफ सेलर्स और एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स की वजह से। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि वो जो ट्रैफिक आ रहा है वो आपके प्रोडक्ट की वजह से आ रहा है। तो यहाँ पर बस एक ये एडवांटेज होता है कि जो ऑलरेडी ट्रैफिक आ रहा है उसमें हो सकता है कि कुछ आपके प्रोडक्ट को लोग भी पसंद करने लगें और आपकी सेल्स चालू हो जाए। तो वहाँ पर एक और एडवांटेज ये होता है कि वहाँ पर बहुत सारे प्रोडक्ट्स एक साथ मिल जाते हैं तो कस्टमर को और कहीं जा, जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वहीं अगर अपनी वेबसाइट की आप बात करेंगे तो वहाँ पे आपको शुरू शुरू में बिल्कुल ट्रैफिक नहीं मिलेगा क्योंकि आपको आपकी वेबसाइट की कोई भी अवेयरनेस नहीं है लोगों के बीच में। तो पहले आपको मार्केटिंग पे बहुत टाइम लगाना पड़ेगा अपनी वेबसाइट की और तभी आपकी सेल्स जो है वो आना चालू होंगी। तो अगर आप तैयार हैं शुरू में बहुत मार्केटिंग पे मेहनत करने के लिए तो आप अपनी वेबसाइट पे बिज़नेस करना शुरू कर सकते हैं। दूसरा एक बड़ा बहुत बड़ा डिफरेंस ये आता है कमीशन चार्जेस का। अगर आप मार्केट प्लेस पर लिस्ट करते हैं और अपना बिज़नेस करना शुरू करते हैं तो आपको हर प्रोडक्ट की सेल पर, हर एक ऑर्डर पर कमीशन कुछ देना होगा जो कि छः परसेंट से लेके कभी कभार ट्वेंटी थ्री परसेंट तक भी जाता है। डिपेंड करता है कि कौन सी कैटेगरी का प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हैं। यहाँ पर एक ये बड़ा डिफरेंस है। और ख़ुद की वेबसाइट पे आपके कोई कमीशन चार्जेस नहीं होंगे, आपकी ओनरशिप है, तो बस वहाँ पर एक पेमेंट गेटवे के चार्जेस होते हैं जो आपको पे करने होंगे। यहाँ पे आपकी कॉस्टिंग बच जाएगी अगर आप अपनी वेबसाइट शुरू करते हैं तो। उसके बाद आता है आपका ट्रस्ट, क्योंकि ट्रैफिक है मार्केट प्लेस में एक एग्जिस्टिंग सेट ऑफ कस्टमर्स का, तो एक सोशल प्रूफ ऑलरेडी क्रिएट होता है उससे, खास करके इंडियन कस्टमर्स में जो कि ट्रस्ट बहुत जल्दी नहीं करते हैं। वहीं अगर आप खुद की वेबसाइट चालू करते हैं तो वहाँ पे शुरू शुरू में लोग बिल्कुल ट्रस्ट ना करें क्योंकि वहाँ पर एक कोई सोशल प्रूफ नहीं है, कोई और नहीं ले रहा है या पता नहीं कि लोगों को पता नहीं चल पा रहा है कि लोग ले पा रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है कंट्रोल का। मार्केट प्लेस में वहाँ पर कंट्रोल कम होता है मार्केट प्लेस में, क्योंकि वहाँ पे ओनरशिप जो होती है वो सेलर की नहीं होती है, पॉलिसी चेंजेस कभी भी हो सकते हैं। और अगर आप एज अ सेलर एक पॉलिसी चेंजेस के बारे में अवेयर नहीं है तो आपकी सेल्स काफ़ी इफ़ेक्ट हो सकती हैं, जिससे आपको बहुत मुश्किल हो सक, होगी अपने बिज़नेस को चलाने में एक मार्केट प्लेस पर। वहीं आप अपनी खुद की वेबसाइट पे देखें तो आप आपकी ओनरशिप है, आप वहाँ पे अपनी गाइडलाइंस, वहाँ पे पॉलिसी खुद अपने हिसाब से बना सकते हैं। तो वहाँ पर एक ये कंट्रोल आ जाता है, वहाँ पर कंट्रोल इस ओनरशिप की वजह से ज़्यादा चेंजेस और कभी भी आप पॉलिसी चेंजेस कर सकते हैं। तो एक यहाँ पर एक फैक्टर होता है रजिस्ट्रेशन चार्जेस का, जो कि मार्केट प्लेस पर काफ़ी चीप होते हैं। बस एक जीएसटी चार्जेस होते हैं जो आपको देने होते हैं, कोई एनुअली या कोई मंथली चार्जेस आपको पे नहीं करने होते हैं। वहीं वेबसाइट पे अगर आप देखें तो आपके डोमेन के चार्जेस आपको देने होते हैं, होस्टिंग चार्जेस देने होते हैं, और एक उनकी कोई भी एनुअली या मंथली फ़ी होती है जो आप पे करनी होती है आपको। वहीं आप देखें तो पेमेंट प्रोसेसिंग टाइम जो होता है मार्केट प्लेसेस के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा होता है, 10 से 15 दिन के बीच में हो सकता है, जिससे कि आपके अकाउंट में पैसा जो है वो बहुत लेट आएगा। लेट आएगा उससे मतलब उससे क्या होगा कि आपका जो बिज़नेस की ग्रोथ होगी वो बहुत स्लो स्लो होगी। तो अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्केट प्लेस पे आपकी बिज़नेस बहुत फास्ट है, तो यहाँ पर एक ये ड्रॉबैक आ जाता है कि पेमेंट प्रोसेसिंग टाइम बहुत लंबा है। वहीं खुद की वेबसाइट पे अगर आप देखें तो पेमेंट साइकिल 2-3 दिन की होती है, तो पैसा आपकी अकाउंट में जल्दी आ जाता है और आप ही के अकाउंट में आता है, और इससे आपकी बिज़नेस की जो ग्रोथ है वो काफ़ी फास्ट होती है। एक बड़ा डिफरेंस यहाँ पे ये आता है मार्केट प्लेस में कि ब्रांडिंग जो है वो मार्केट प्लेस की हो रही है, वो आपकी नहीं हो रही है। तो जो भी अगर सेल्स होंगी भी तो शुरू शुरू में नहीं, आपकी वजह से, आपके ब्रांड की वजह से नहीं होंगी, वो मार्केट प्लेस की ब्रांडिंग की वजह से होंगी। तो ये आपकी फेवर में होगा ये पॉइंट या फिर नहीं होगा, ये आप देख लीजिए। जो खुद की वेबसाइट है ऑफ कोर्स वो आपकी वेबसाइट होगी, आपकी ब्रांडिंग होगी, आपके प्रोडक्ट्स आपकी ब्रांड की वजह से ही सेल होंगे। और शुरू शुरू में एक बड़ा डिफरेंस और जो आखिरी डिफरेंस है, जो सबसे इम्पोर्टेंट डिफरेंस ये है कि मार्केट प्लेस पे आपको शुरू शुरू में ज़्यादातर एड्स करने की ज़रूरत भी नहीं होगी, ऑर्डर्स शायद अपने आप आना चालू हो जाएं अगर लोग, लोगों को आपका प्रोडक्ट जो है वो दिखने लगेगा। तो शुरू शुरू में आप ये यहाँ पे लिबर्टी ले सकते हैं एडवर्टाइजिंग नहीं करने की एक मार्केट प्लेस पे। वहीं आपकी वेबसाइट पे एड्स करना आपको बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि शुरू शुरू में कोई भी अवेयरनेस नहीं होगी और एक ट्रैफिक जनरेट करने के लिए, certain amount of traffic generate करने के लिए एड्स आपको चलाने नेसेसरी होंगे।
तो ये कुछ डिफरेंसेस हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं अपना बिज़नेस शुरू करते वक्त। यही डिफरेंसेस डिटरमाइन करेंगे कि आप अपना बिज़नेस मार्केट प्लेस पे शुरू करते हैं या फिर खुद की वेबसाइट बनाते हैं। तो इस वीडियो में सिर्फ आज के लिए इतना ही। और भी वीडियोस मैं लाता रहूँगा इस चैनल पर और इस वीडियो पे प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें, इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कोई भी अगर आपको डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं आप, आपके कमेंट्स को ज़रूर देखूँगा।